मेरी बेइज्जती कोई करता है मैं सहन करता हूं, खून की घूंट पीता हूं। jagdeep dhankhar की कितनी बेइज्जती करो मुझे कोई चिंता नहीं है। भारत के उपराष्ट्रपति की, किसान समाज की, मेरे वर्ग की मैं पूरी आहुति दे दूंगा हवन में।
कि मुझे राज्यसभा में बोलने नहीं दिया क्योंकि मैं एक दलित लीडर हूं।
आपकी चुप्पी मेरे कानों में गूंज रही है, खड़गे जी की चुप्पी मेरे कानों में गूंज रही है।
ऐसी जात पात की बात अंदर करके लोगों को बाहर भड़काने का काम कोई नहीं करना चाहिए।
Mimicry has been done by also the Honorable Prime Minister in the Lok Sabha itself.
नमस्कार, स्वागत है आपका। साथ में आपके आहाना पुंज। सभापति के अपमान पर सियासी संग्राम शुरू हो चुका है। आज राष्ट्रपति ने जहां पर उपराष्ट्रपति के अपमान पर निराशा जाहिर की है, वहीं पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोन भी किया और उन्होंने कहा कि बीस साल से वो इस तरह का अपमान सहन कर रहे हैं। राज्यसभा में उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar ने अपमान पर विपक्षी नेताओं पर जमकर वो वहां बरसे और वहीं पर NDA सांसदों ने उपराष्ट्रपति के अपमान को लेकर राज्यसभा में एक घंटे खड़े होकर कार्रवाई में शामिल हुए और यहां पर उनके द्वारा विरोध जताया गया। सांसदों के निलंबन पर जहां पर विपक्षी दल पूरे देश में प्रदर्शन की तैयारियां कर रहे थे, वहीं पर mimicry का वीडियो आने के बाद NDA ने कल ही देशव्यापी विरोध का या ये कहिए कि प्रदर्शन का ऐलान कर दिया है।
सम्मान में और इनके प्रोटेस्ट में हम खड़े होकर ये प्रश्नोत्तर में हैं और हम प्रश्नोत्तर में हम भाग लेते हैं सर। और इसके साथ ही साथ इसका प्रेसिडेंट भी, माननीय राष्ट्रपति भी इस घटना का खंडन किया है।
सभापति का अपमान, जारी है सियासी घमासान।
अपमान पर क्यों भड़के उपराष्ट्रपति धनखड़?
ये संस्कार है क्या? यहां तक इस तरह आ गया क्या?
mimicry का वीडियो बनाया, पद की गरिमा को गिराया।
मैं ये बर्दाश्त कभी नहीं करूंगा कि मेरे पद की गरिमा मैं सुरक्षित नहीं रख पाया।
mimicry के वीडियो शूट पर खून के घूंट।
मैं खुद की परवाह नहीं करता, मेरी बेइज्जती कोई करता है मैं सहन करता हूं, खून की घूंट पीता हूं।
संविधान के सम्मान में बीजेपी मैदान में।
राष्ट्रपति को अपमानित किया सर, राष्ट्रपति को अपमानित किया, ये ट्राइबल वुमन है सर।
उपराष्ट्रपति का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान।
उपराष्ट्रपति का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान।
सांसदों के निलंबन पर विपक्षी दल लगातार सरकार को घेर रहे थे, लेकिन बैठे बिठाए बीजेपी को ऐसा मुद्दा मिल गया जिससे अब विपक्षी दल ही बैकफुट पर नजर आ रहे हैं। मुद्दा है उपराष्ट्रपति का अपमान। सदन के बाहर उनकी mimicry और राहुल गांधी का इस mimicry का वीडियो बनाना। सांसदों के निलंबन पर देशव्यापी प्रदर्शन की तैयारी कर रहे विपक्ष ने इस mimicry के जरिए सेल्फ गोल कर डाला। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री तक दुख जता चुके हैं। सभापति जगदीप धनखड़ से बातचीत की और तो और उपराष्ट्रपति ने सदन में यहां तक कह दिया कि वो खून के घूंट पी रहे हैं।
सब बैठे। दिग्विजय सिंह जी, मेरी बात सुन लीजिए। जगदीप jagdeep dhankhar की कितनी बेइज्जती करो मुझे कोई चिंता नहीं है। भारत के उपराष्ट्रपति की, किसान समाज की, मेरे वर्ग की मैं पूरी आहुति दे दूंगा हवन में। मैं खुद की परवाह नहीं करता, मेरी बेइज्जती कोई करता है मैं सहन करता हूं, खून की घूंट पीता हूं।
जगदीप धनखड़ ने यहां तक कह दिया कि वो अपना अपमान तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो के जरिए उनका नहीं बल्कि पद की गरिमा का अपमान किया गया।
मैं ये बर्दाश्त कभी नहीं करूंगा कि मेरे पद की गरिमा मैं सुरक्षित नहीं रख पाया। इस सदन की गरिमा को सुरक्षित रखना मेरा काम है, इस पद की गरिमा रखना मेरा काम है।
सभापति ने सदन में मौजूद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से भी सवाल किया कि आप क्यों चुप हैं।
आप कहते हो एक सौ अड़तीस साल पुरानी पार्टी हो, क्या हुआ है?
आपको सब पता है, आपकी चुप्पी मेरे कानों में गूंज रही है।
NDA सांसदों ने राज्यसभा में खड़े होकर सभापति के अपमान का विरोध किया।
और संविधान का अपमान नहीं सहेगा।
हालांकि सभापति के आरोपों का तुरंत ही सदन के अंदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने जवाब दिया और मुद्दे को जाति से जोड़ने का विरोध किया।
उन्होंने कहा कि मेरा जो अपमान हुआ है वो मेरे जाति और मेरे किसानों का अपमान हुआ। अरे चेयरमैन दूसरों को प्रोटेक्शन देना चाहिए। अगर चेयरमैन साहब ही ऐसा बोले तो मैं एक अपोजिशन लीडर होके ऐसे मैं ये कहूँ कि मुझे राज्यसभा में बोलने नहीं दिया क्योंकि मैं एक दलित लीडर हूँ। ऐसी जात पात की बात अंदर करके लोगों को बाहर भड़काने का काम कोई नहीं करना चाहिए।
इससे पहले mimicry करने वाले टीएमसी सांसद kalyan banerjee मीडिया के सामने आए और कहा कि उनका इरादा अपमान करने का नहीं था।
I did not want to hurt anyone. And it's not, it's not, please, you know, it's a one type of art. One type of art. Mimi- mimicry has been done by also the Honorable Prime Minister in the Lok Sabha itself. I can, I can show you, I can show you the video. He has done it in the last time in two thousand fourteen to two thousand nineteen, in the Lok Sabha itself. But everyone has taken it as a okay, it's a, not seriously. But he, if anyone takes it seriously, I am helpless.
यही नहीं, kalyan banerjee ने mimicry को कला बता डाला। मुद्दा सभापति के अपमान का है और इस अपमान का वीडियो राहुल ने बनाया, जिसके बाद से बीजेपी ने राहुल गांधी को निशाने पर ले रखा है।
अभी जो तीन राज्यों में इनकी हार हुई है वो हार इनसे पचाई नहीं जा रही है और कल हमने देखा और सारे देश ने देखा और ये साबित हो गया कि इनकी हरकतों की वजह से ही इन सबको सस्पेंड किया गया है।
हालांकि राहुल गांधी के वीडियो बनाने और टीएमसी सांसद के mimicry करने पर बीजेपी के सवालों पर ममता बनर्जी ने कहा कि अगर वीडियो न बनता तो पता नहीं चलता, वो सबका सम्मान करती हैं।
ममता बनर्जी के सीनियर सांसद ने, kalyan banerjee ने जो बदतमीजी किया, पहले उनके लिए कुछ स्टेटमेंट उसका होना चाहिए। वाई ममता बनर्जी चुप क्यों छुपे हो? दिल्ली में आया है, वो देख रहे हैं कि कल कल जैसा हुआ है। राहुल गांधी उसका इंडिया गठबंधन का जो राहुल गांधी उसका वीडियो कर रहे हैं।
क्यों आप ऐसा बात करते हैं? हम तो रेस्पेक्ट करते हैं सबको ना, ये डिसरेस्पेक्ट का कोई बात नहीं होता है। इसको जस्ट पॉलिटिकली कैजुअली आपको तो पता भी नहीं चलता अगर राहुल जी वीडियो का वीडियो में तो छवि नहीं तुलता तो।
कुल मिलाकर कल तक जहां विपक्षी दल सरकार पर लगातार हमलावर थे, उनके नेता सांसदों के निलंबन को लोकतंत्र की हत्या बता रहे थे। वहीं सभापति के अपमान का वीडियो सामने आने और राहुल गांधी के वीडियो बनाने के बाद गेंद अब बीजेपी के पाले में है। Bureau report, Zee Media.
और वक्त तो एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होते हैं।